SHREE GURUGRANTH SAHIB Dhanasari महला पंजवां घरू छे अष्टपदी। एक ओंकार सतगुर प्रसादी। जो जो जूनी आयो तै तै उरझायो, मानस जन्म संजोगी पाया। ताकी है ओट साध राखूं, दे करी हाथ करी किरपा मेलू राया। अनेक जन्म प्रमी थीती नहीं पाई, करू सेवा गुर लागू चरण, गोबिंद जी का मार्गो देख जी बताई। हे गुरु जी, जो जो जीव किसी योनि में आया है वह उस योनि के मोह में ही लिप्त हो रहा है। मनुष्य जन्म किसी मनुष्य ने भाग्यवशी प्राप्त किया है। हे गुरु जी, मैंने तो तुम्हारा आसरा देखा है, अपना सहारा दे करके बचा लो। कृपा करके मुझे प्रभु बादशाह के साथ मिला दो। हे सतगुरु जी, अनेक योनियों में भटक भटक कर मुझे स्थिरता नहीं मिली। अब मैं तुम्हारे चरणों में आ गिरा हूं, मैं तुम्हारी ही सेवा करता हूं, मुझे परमात्मा हरि का रास्ता बता दो। करो सेवा गुर लागो चरण, गोबिंद जी का मार्गो देहु जी बताई। अनेक उपाव करूं माया, अनेक उपाय करूं माया को, विचित करूं मेरी, मेरी करत सब ही बिहावे। कोई ऐसी रे पेटे सत मेरी लाहे, सगल चित्त सद ही बिहावे। कोई ऐसी रे पेटे सतु मेरी लाहे, सगल चित्त ठाकुर सो मेरा रंगू लावे। पढ़े रे सगल वेद ना चुके, मन भेद एक खिन ना धरी। मेरे कर के पंचा कोई ऐसे रे भगतू जो माया ते रहतू, एक अमृत नामो मेरे हृदय सिंचा। मैं नित्य माया की ऐशना में अनेक प्रयत्न करता रहता हूं। मैं उसे जान पूछ करके अपने मन में टिकाए रखता हूं। हमेशा मेरी मेरी करते मेरी उम्र बीतती जा रही है। प्रभु से प्रार्थना है कि मुझे कोई ऐसा संत मिल जाए जो समस्त सोच विचार दूर कर दे और परमात्मा हरि के साथ मेरा प्रेम संपन्न कर दे। सारे वेद पढ़ के देखे हैं, इनसे भी परमात्मा और मन के बीच की दूरी नहीं मिटती है।
इससे ज्ञान इंद्रियाँ एक क्षण के लिए भी शांत नहीं होती हैं। कोई ऐसा भक्त मिल जाए जो स्वयं माया से निर्लिप्त हो, वही भक्त मेरे हृदय को आत्मिक जीवन देने वाले हरि नाम जल से सींच सकता है। कोई ऐसो रे भगतु जो माया ते रहतु, इको अमृतु नामो मेरे हृदय सिंचा। जे तेरे तीर्थ नाए एम बुद्धि, मैलू लाए घर को ठाकुर इको तिल ना माने। करी पाऊँ साध संगो हरि हरि सदा आनंदो, ज्ञान अंजनी मेरा मनो स्नाने। सगल आश्रम कीने मनुआ, न पतीने विवेक हीन दही तोए। कोई पाए रे पुरखु विदाता, पार ब्रह्म के रंगी राता, मेरे मन की दुर्मति मलुक होए। जितने भी तीर्थ हैं, यदि उन पर स्नान किया जाए तो वे मैल उतारने की जगह मन पर अहंकार का मैल लगा देते हैं। इन तीर्थ स्थानों पर स्नान करने से परमात्मा तनिक भी प्रसन्न नहीं होते हैं। मेरी चाह है कि मैं सत्संगति प्राप्त कर सकूँ, जिससे मन में अनवरत आनंद बना रहे और मेरे मन के नेत्रों में ज्ञान का सुरमा लगने से पावनता मिले। हे भाई जी, समस्त आश्रम धर्म कमाने से मन विश्वस्त नहीं होता। अज्ञानी मनुष्य केवल शरीर को ही स्वच्छ करते रहते हैं। मेरी चाह है कि परमात्मा हरि के प्रेम रंग में रंगा हुआ परमात्मा हरि का रूप कोई महापुरुष मिल जाए और वह मेरे भीतर की दुर्बुद्धि का मैल दूर कर दे। कोई पाइए रे पुरखो विदाता, पार ब्रह्म के रंगी राता, मेरे मन की दुर्मति मैलू खोई। करम धर्म जुगता निमख ना हेतु करता गर्भी, गर्भी पड़े कहीं न लेखे। जिसु भेटिए सफल मूर्ति करे सदा कीर्ति, गुर प्रसादी को नेत्र बेखे। मन अठी जो कमावे तिलु न लेखे पावे, बगुल जो ध्यानु लावे माया रे तारी। कोई ऐसो रे सुख हदाई प्रभ की कथा सुनाई, तिसु पेटे गति होई हमारी। हे भाई जी, जो मनुष्य धार्मिक कार्यों में ही व्यस्त रहता है, परमात्मा से थोड़ा भी प्रेम नहीं करता है, पूर्वकृत कर्मों के सहारे पुनः पुनः अहंकार ग्रस्त रहता है, लेकिन इन कर्मों में से कोई उसके काम नहीं आता।
जिस मनुष्य को वह गुरु मिल जाता है जो समस्त आकांक्षाएँ पूर्ण करने वाला है और जिसकी कृपा से मनुष्य सदा परमात्मा हरि की गुण स्तुति करता है, उसी गुरु की कृपा से कोई भाग्यशाली मनुष्य ही परमात्मा को अपनी आँखों से देखता है। जो मनुष्य हठपूर्वक तपस्या करता है, प्रभु उसकी मेहनत को तनिक भी नहीं स्वीकारता, क्योंकि वह मनुष्य तो बगले के तुल्य ही समाधि लगाए होता है। उसके मन में मोह माया का फंदा निरंतर बना रहता है। हे भाई जी, यदि कोई ऐसा आत्मिक आनंद का दाता मिल जाए तो हमें परमात्मा गुणगान सुनावे, तो उसे मिलकर के हमारी आत्मिक अवस्था ऊँची हो सकती है। कथा सुनाई तिसु पेटे गति हुई हमारी। सुप्रसन्न गोपाल राई काटेरे बंधन माई, गुर के शब्दी मेरे मनुराता। सदा सदा आनंदो पेटियो, निर्भय गोबिंद सुख नानक लादे हरि चरण पराता। सफल सफल पई सफल यात्रा, आवन जान रहे मिल सादा। जिस मनुष्य पर प्रभु बादशाह दयालु होता है, गुरु उसके माया के बंधन काट देता है। मेरा मन भी गुरु के शब्द में मग्न रहता है। जिस मनुष्य को समस्त भयों से रहित निपट निर्भय गोविंद मिल जाता है, उसके भीतर अमित आनंद बढ़ना रहता है। वह मनुष्य परमात्मा के चरणों में लीन रह करके सारे सुख प्राप्त कर लेता है। गुरु के द्वार पर रहने से मनुष्य जीवन की यात्रा सफल हो जाती है। गुरु को मिल करके जन्म मरण के चक्र समाप्त हो जाते हैं। सफल सफल पई सफल यात्रा, आमन जान रहे मिली सादा। धनासरी महला पहला। छंत एकमकार सतगुर प्रसादी। तीर्थी नावन जाऊँ तीर्थी नामु है, तीर्थु शब्द विचारू अंतरी ज्ञानु है। गुर ज्ञानु साचा थानु तीर्थु दस पुरब सदा दसारा। हूँ नामो हरि का सदा ना जाचूं, देहूं प्रभु तरनी तरा। संसारू रोगी नामु दारू मैलू लागे सच बिना। गुरवाकू निर्मलु सदा चानो नित साचू तीर्थु मजना।
मैं तीर्थ पर स्नान करने जाऊँ, लेकिन मेरे लिए प्रभु हरि का नाम ही तीर्थ है। गुरु के शब्द को मन मस्तिष्क में दृढ़ता ही मेरे लिए तीर्थ है, जिससे मेरा भीतर प्रभु हरि के साथ ऐक्य हो जाता है। सतगुरु का दिया हुआ ज्ञान मेरे लिए सच्चा तीर्थ स्थान है। मेरे लिए एक दस पवित्र दिन है, मेरे लिए वही दस पापों की हरने वाली गंगा का जन्मदिन है। मैं तो हमेशा प्रभु हरि का नाम ही माँगता हूँ और प्रार्थना करता हूँ कि वे पृथ्वी के संबल स्वामी मुझे अपना नाम दो। जगत विकारग्रस्त है, परमात्मा का नाम इन रोगों का एकमात्र उपचार है। सत्य स्वरूप प्रभु के नाम के बिना मन को विकारों का मैल लग जाता है। गुरु का पवित्र शब्द मनुष्य को सदा आत्मिक प्रकाश देता है। यही नित्य सत्य स्वरूप तीर्थ है, यही तीर्थ स्नान है। गुरवाकू निर्मलु सदाचारनु नित साचू तीर्थु मजना। साची न लागे मैलू किया मलु तोइये। गुनी आरू परोई किसको रोइये। बिचारी मारे तरे तारे उल्टी जोनी न आवे। आपी पारसु परम ध्यानी साचू साचे पावे। अनहदु अन दीनो हरखु साचा दुख किलविख पर हरे। सच्चो नामो पाया हरि दिखाया मैलू नाही सच मने। नित्य सत्य प्रभु के नाम में लगने से मन को विकारों का मैल नहीं लगता। तदुपरांत तीर्थों पर कोई मैल धोने की आवश्यकता नहीं रहती। परमात्मा हरि के गुणों का हार पिरो करके किसी के आगे पुकार करने की आवश्यकता नहीं रहती।
जो मनुष्य गुरु के शब्द के चिंतन से भीतर अवस्थित विकारों को जीत लेता है, वह स्वयं संसार समुद्र के पार उतर जाता है और दूसरों को भी पार उतार देता है। वह दोबारा योनियों के चक्कर में नहीं आता। वह मनुष्य आप पारस बन जाता है, अत्यंत ऊँची आत्मा का स्वामी हो जाता है। वह सत्य स्वरूप प्रभु का रूप बन जाता है और उसे प्यारा लगने लग जाता है। उसके भीतर प्रति पल आनंद बना रहता है, शाश्वत खुशी पैदा हो जाती है। वह मनुष्य अपने सारे दुख अथवा पाप दूर कर लेता है। जिस मनुष्य ने सत्य स्वरूप प्रभु हरि का नाम प्राप्त कर लिया, जिसे गुरु ने प्रभु दिखा दिया, उसके सच्चे नाम को जपने से मन को कभी विकारों का मैल नहीं लगता। सच्चो नाम पाया गुरु दिखाया, मैलो नाही सच मन्ने। संगति मीत मिलापु पूरा नामनो, गावे गावन हारो सबदी सुहावनो। सलाही सच्चे मनी सतगुर पुना दान दई आमते। फिर संगी पावे सहजी नावे, वनी तसंगमो सतवते। आराधी एकम कारू साचा, नित देई वड्डे सवाइयाँ। गति संगी मीता संगी, संगति करे नदरी मिलाइयाँ। सत्संगति में परम मित्र प्रभु हरि का मिलाप हो जाता है। यही वह तीर्थ स्थान है जिसमें कोई कमी नहीं रह जाती। जो मनुष्य गुरु के आदेश के अनुसार आचरण करता हुआ समरणीय प्रभु हरि के गुण गाता है, उसका जीवन महक उठता है। सतगुरु को पाकर के सत्य स्वरूप प्रभु का गुणगान करने से मनुष्य की बुद्धि दूसरों की सेवा करने वाली तथा सब पर दया करने वाली बन जाती है। पति प्रभु की संगति में रहने के कारण वह उसे प्यारा लगने लगता है। वह आत्मिक स्थिरता में स्नान करता है। यही उसके लिए पवित्रतम त्रिवेणी संगम है। हे भाई, उस सत्य स्वरूप एक अकाल पुरुष को स्मरण करो जो दाता है और जिसकी देन दिन प्रतिदिन बढ़ती है।
मित्र प्रभु की संगति में, गुरु संत की संगति में आत्मिक अवस्था ऊँची हो जाती है और प्रभु कृपा दृष्टि करके उसे अपने में विलीन कर लेते हैं। गति संगी मीता सत्संगति करी, नदरी मेले मिलाया। कहनु कहे सब कोई केवड़ू आखिए, हूँ मूर्ख नीचो जानो समझा साखिए। सच्चो गुर की साची अमृत बाणी, तितो मनो मान्या मेरा। कूड़ो करी आवही विखू लादे सबदी सच्चे गुरु मेरा। आखनी तोटी न भक्ति भंडारी भरपुर रिया सोई। नानक साच कहे बेनती मन माझे सब सोई। हर एक जीव परमात्मा के बारे में कथन करता है, लेकिन कोई नहीं बतला सकता कि वह कितना महान है। मैं तो मूर्ख, दुराचारी, अज्ञानी हूँ, इसलिए मैं तो गुरु के उपदेश द्वारा ही समझ सकता हूँ। मेरा मन तो उस गुरु ज्ञान में ही विश्वस्त हो गया है। जो सत्य स्वरूप प्रभु हरि की गुण स्तुति करता है और जो आत्मिक जीवन देने वाला है, जो जीव माया मोह के जहर में से लदे हुए जगत में आते हैं, वे इसी प्रकार यहाँ से चले जाते। उन्हें सदगुरु उस जहर के भार से मुक्त कर देता है। भक्ति के खजाने अक्षय रहते हैं। वे परमात्मा हरि के गुण व्यक्त करने से समाप्त नहीं होते हैं। भक्ति के खजाने अक्षय रहते हैं, क्योंकि परमात्मा हरि सर्वत्र व्यापक है। हे नानक जी, जो मनुष्य सत्य स्वरूप प्रभु हरि का स्मरण करता है, जो प्रभु हरि के द्वार पर प्रार्थनाएँ करता है और अपने मन को विकारों के मैल में अपने मन को विकारों के मैल से साफ कर देता है, उसे सर्वत्र वह सत्य स्वरूप प्रभु ही दिख पड़ता है। धनासरी महला पहला, जीवा तेरे नाई मनी आनंदू है जियो, साचो साचा नाव गुण गोबिंदु है जियो, गुर निदानो अपारा सिरजनहारा, जिन्नी सिरजी तिन्नी सगोई, परवाना आया हुक्मी पठाया, फेरी न सके कोई। आपे करी देखे सिरी सिरी लेखे, आपे सुरती बुझाई, नानक साहिबू अगम गोचरू, जीवा सच्ची नाई। हे प्रभु जी, तुम्हारे नाम स्मरण से मेरे भीतर आत्मिक जीवन पैदा होता है, मुझे खुशी मिलती है। परमात्मा हरि का नाम सच्चा है। प्रभु हरि गुणों का भंडार और दुनिया के लोगों के अंतर मन की जानने वाला है। गुरु प्रदत्त ज्ञान से सर्जक प्रभु हरि की अनंतता का पता चलता है। जिसने ये सृष्टि उत्पन्न की है वही इसे नष्ट करता है। जब उसके हुक्म अनुसार निमंत्रण आता है तब कोई जीव उस निमंत्रण को टाल नहीं सकता। परमात्मा हरि आप ही जीवों को पैदा करके आप ही संभाल करता है, आप ही हर एक जीव के मस्तक पर भाग्य लेख लिखता है और ज्ञान प्रदान करता है। महात्मा परमात्मा अगम्य है और जीवों की ज्ञान इंद्रियों की पहुंच उस तक नहीं हो सकती। गुरु नानक जी का कथन है कि प्रभु की सच्ची गुण स्तुति से उसके भीतर आत्मिक जीवन पैदा होता है। नानक साहिब अगम गोचरू जीवा सच्ची नाई, तुम सारी अवरु न कोई आया जैसी जियो, हुक्मी ओई नबेड़ू परमु चुकाईसी जियो। गुरु परमु चुकाए कथु कहाए, सच में साचु समाना, आपी उपाए आपी समाए, हुक्मी हुक्म पछाना। सच्ची वड्याई गुरु ते पाई, तू मनी अंत सखाई, नानक साहिबू अवर न दूजा, नामी तेरी वड्याई। हे प्रभु जी, हे हरि जी, तुम अप्रतिम हो, क्योंकि जो भी जगत में आया है चला जाएगा। जिस मनुष्य की दुविधा गुरु दूर कर देता है, प्रभु हरि के हुक्म के अनुसार उसके जन्म मरण का चक्कर दूर हो जाता है। गुरु जिसको दुविधा दूर करता है वह उसे अवर्णनीय गुण युक्त परमात्मा की स्तुति कराता है। वह मनुष्य सत्य स्वरूप प्रभु को स्मृति में रहता है और उसके हृदय में परमात्मा प्रकट हो जाता है। वह मनुष्य इच्छा संपन्न प्रभु हरि का हुक्म पहचान लेता है और जानता है कि प्रभु हरि आप ही पैदा करता है और आप ही अपने में विलीन कर लेता है। हे प्रभु जी, जिस जीव ने गुरु से तुम्हारा ज्ञान प्राप्त कर लिया, तुम उसके मन में विद्यमान रहते हो और अंतिम समय में भी उसके मित्र बनते हो। हे नानक जी, मालिक प्रभु सत्य स्वरूप है, उस जैसा कोई अन्य नहीं है। उसके नाम स्मरण से सर्वत्र आदर मिलता है। नानक साहिब अवर न दूजा, नामी तेरी वड्याई, सच्ची वड्याई गुरु ते पाई, तू मन्नी अंति सखाई। तू सच्चा सिरजनहारो अलख सिरंदिया जियो, एको साहिबू दुई राह वाद, वाद वधाइयां जियो। दुई राह चलाए हुक्मी सबाए, जन्मी मुआ संसारा। नाम बिना नाही को वेली, बिखो लादी सिरी पारा। हुक्मी आया हुक्मी ना बुझे, हुक्मी सावरनारा। नानक साहिबू सबदी सनापे, साचा सिरजनहारा। हे अदृश्य सिरजनहार, तुम सत्य हो और सब जीवों को पैदा करने वाले हो। एक सृजनहार ही समस्त जगत का मालिक है। उसी ने जन्मना और मरना दो मार्ग बनाए हैं। उसकी इच्छा से विवाद उठते हैं। दोनों मार्ग प्रभु से नहीं चलाए हैं। सब जीव उनके हुक्म के अनुसार परिचालित है। उसी के अनुसार जगत जन्मता मरता रहता है। जीव प्रभु को भुला करके माया का जहर रूपी भोज अपने सिर पर एकत्रित किए जाता है, जबकि परमात्मा हरि के नाम के अतिरिक्त कोई भी उसका सच्चा साथी नहीं बन सकता। जीव परमात्मा हरि के हुक्म के अनुसार जगत में आता है, लेकिन माया मोह में फंस करके उस हुक्म को पहचानता नहीं। प्रभु हरि आप ही जीवों को अपने हुक्म के अनुसार संवारने में समर्थ है। हे नानक जी, गुरु के उपदेश में प्रवृत्त होने से ये पहचान आती है कि जगत का मालिक सत्य स्वरूप है और सबका सृजक है। भगत सोई दरबारी शब्दी सुहाया जियो, बोली अमृत बानी रसन रसाया जियो। रसन रसाए नामी तिसाए, गुर के शब्दी बिकाने। पारसी परसीए पारसु होई, जा तेरे मनी माने।
अमरा पद पाया, आपू गवाया, विरला ज्ञान विचारी, नानक भगत सोईनी तेरी साचे साचे के व्यापारी। हे भाई जी, परमात्मा हरि की भक्ति करने वाले व्यक्ति परमात्मा हरि की सेवा में शोभा पाते हैं, क्योंकि गुरु के ज्ञान के प्रभाव से वे अपने जीवन को सुंदर बना लेते हैं। वे जीव आत्मिक जीवन देने वाली वाणी अपनी जिहा से उच्चारित करते हैं और जीव उस वाणी से एकाकार कर लेता है। भक्त जन प्रभु हरि के नाम से जीव को पवित्र कर लेते। हरि नाम में प्रवृत्त होकर के नाम के लिए उनकी प्यास बढ़ती है और गुरु के शब्द के द्वारा वे प्रभु हरि नाम पर बलिहार होते हैं। हे प्रभु जी, जब भक्तजन तुम्हारे मन में प्रेम करते हैं तो वे गुरु पारस के स्पर्श से स्वयं भी पारस हो जाते हैं। जो व्यक्ति अहम भाव दूर करते हैं उन्हें वह आत्मिक स्थान मिल जाता है जहां मृत्यु भी असर नहीं कर सकती। पर ऐसा व्यक्ति कोई बिरला ही होता है जो गुरु प्रदत्त ज्ञान का सही विचार करता है। हे नानक जी, परमात्मा की भक्ति करने वाले व्यक्ति सत्य स्वरूप परमात्मा के द्वार पर शोभा पाते हैं। वे सत्य स्वरूप प्रभु के नाम का ही व्यापार करते हैं। नानक भगत सोहनी दरी साचे साचे के व्यापारी। अमर पद उपाया आपू गवाया विरला ज्ञान विचारी। भुख प्यासों आथी कियो तरी जैसा जियो, सतगुर पुछो जाई नामो छिया जियो। सच्चो नामो ध्याई सच्चो चबाई, गुरमुखी साचू पछाना, दीना नाथ दयालु निरंजनो अनदिनो नामो बखाना। करनी कार तुरु फरमाई आपे मुआ मन पारी, नानक नामो महारसु मिठा तृष्णा नाल निवारी। जब तक माया के लिए मेरी तृष्णा है तब तक मैं किसी भी तरह प्रभु हरि के द्वार पर नहीं पहुंच सकता। मैं जाकर के अपने गुरु से सीखता हूं और परमात्मा हरि का नाम स्मरण करता हूं। गुरु का शरणागत होकर के मैं सच्चा नाम जपता हूं।
प्रभु का गुणगान करते हुए सत्य स्वरूप प्रभु से मेल करता हूँ। प्रतिदिन उस प्रभु हरि का नाम मुँह से बोलता हूँ, जो दीनों का सहारा है, दिया का स्तोत्र है और जो माया के प्रभाव से परे है। परमात्मा हरि ने जिस मनुष्य को अपने दरबार से ही नाम स्मरण की करनीय कार अर्थात काम धंधा करने का आदेश दे दिया, वह मनुष्य अपने मन को मार करके तृष्णा के प्रभाव से बच जाता है। हे नानक जी, उस मनुष्य को प्रभु का नाम ही मीठा तथा दूसरे रसों से श्रेष्ठ लगता। वह नाम स्मरण के प्रभाव से माया की तृष्णा दूर कर लेता। करनी कारत रहो फरमाई, आपे मुआ मनुपा मारी, नानक नामो महारसु मिठा, तृष्णा नामी निवारी।